अगला बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा जो हमारी चुनावी पद्धति का है, चिंतनीय विषय, वह है भ्रष्टाचार। प्रशासनिक तंत्र का दुरुपयोग स्वयं में भ्रष्टाचार है। काले धन और राजनीतिज्ञों के बीच का संबंध स्वयं में भ्रष्टाचार है, लेकिन इसके अलावा भ्रष्टाचार के तहत कुछ और बातें हम आपको बोलना चाहेंगे। वो है जैसे कि सत्ता पाने के लिए ये राजनीतिक दल किसी भी स्थिति तक जा सकते हैं। सत्ता पाने के लिए राजनीतिक दल किसी भी हद तक जा सकते हैं। ये बात बारंबार साबित हुई है कि अपने स्वार्थपूर्ण दलीय हितों के लिए इन दलों ने राष्ट्रीय हितों का बारंबार बलिदान किया है। राष्ट्रीय हितों को त्याग दिया, राष्ट्रीय हितों को पीछे रखा और अपना स्वार्थ, अपने दल का स्वार्थ सामने रखते हुए कार्य किया है। इनके लिए वे गैर कानूनिक, गैर संवैधानिक, अनैतिक, अनुचित लाभ पाकर अपना रास्ता निकालना, ये सब इनके लिए एक रूटीन मैटर है। किसी भी तरीके से येन केन प्रकारेण ये मतदाता को अपने पक्ष में करने के लिए सदैव प्रयासरत रहते हैं और जैसा मैंने कहा, उसके लिए किसी भी हद तक भी जा सकते हैं। जरूरत पड़ी तो हिंसा, आगजनी, इस पर भी उतारू हो सकते हैं। राजनीतिक दल जो हैं वो अपनी दलीय नीति, अपने कार्यक्रम को राष्ट्रीय हित और आर्थिक हित के आधार पर चुनाव न बल्कि धार्मिक, जाति, क्षेत्रीय, सांप्रदायिक, भाषी इन भावनाओं को भड़काते हैं और भ्रष्ट तरीके से लोगों को अपनी तरफ आकर्षित करते हैं। चुनाव जीतने के लिए प्रचार करना है आपको, तो आपके प्रचार का मुद्दा क्या होना चाहिए? क्षेत्र का विकास, जनता का विकास, किसी एक वर्ग का नहीं, किसी एक परिवार का नहीं, किसी एक दल का नहीं, उस सारी जनता का विकास जिसका आप प्रतिनिधित्व करने जाएंगे यदि आप विजयी हुए तो। ये चुनाव का प्रचार का मुख्य मुद्दा होना चाहिए। लेकिन दुर्भाग्य से चुनावी मुद्दों की ओर आप नज़र डालें, समाचार पत्रों में देखें कि चुनाव के पहले क्या बातें ज़्यादा होती हैं, तो आप पाएंगे जातीयता की बात, धार्मिक, क्षेत्रीय, सांप्रदायिक, भाषाई आधार पर भड़काऊ भाषण, भड़काऊ बयान, ये ज़्यादा चलते हैं।
गत चुनाव में सन 1919 2019 के चुनाव में एक समय जो आंकड़े एक स्वतंत्र मीडिया ने, स्वतंत्र एजेंसी ने रिलीज़ किए थे, उसके आधार पर उसने बताया था कि गत 200 दिनों में मात्र एक बार शिक्षा के मुद्दे पर टीवी के किसी भी चैनल पर डिबेट दिखाया गया। शिक्षा के मुद्दे पर मात्र एक बार गत 200 दिनों में, चुनाव के पहले के 200 दिन या उस सर्वे के पहले के 200 दिन में। विकास के नाम पर सात बार टीवी के विभिन्न चैनलों को मिला दिया जाए तो कुल सात बार बहस दिखाई गई, लेकिन धर्म के नाम पर 80 या 90 बार चैनलों पर बहस दिखाई गई। ये जो स्थिति है, ये एक तरीके से चिंताजनक है। आर्थिक हित के आधार, विकास का आधार, राष्ट्रीय हित का आधार, ये दरकिनार कर दिया जाता है। और ऐसे भ्रष्ट आधारों पर जिनमें सांप्रदायिकता, भाषाई भावनाएँ, इसके आधार पर लोगों को अपनी ओर लुभाने का प्रयास होता है, ये भ्रष्टाचार है। अगला दोष हमारी चुनावी प्रक्रिया का वह है आचार संहिता का उल्लंघन। आचार संहिता अर्थात code of conduct. Code of conduct व्यवहार करने की एक श्रृंखला, कैसा व्यवहार हो इस पर बिंदुवार कुछ बातें रहती हैं। और आचार संहिता कब से लागू होती है? उस दिन से जिस दिन से जिस दिन चुनाव आयोग ने चुनाव की तिथि की घोषणा की, उस दिन से आचार संहिता लागू। आचार संहिता के का सबसे बड़ा प्रभाव सरकार पर पड़ता है। सरकार यानी राजनीतिक दल जो सत्ता में है, उसके तहत सरकार तिथियों की घोषणा के बाद किसी तरह के नए आयोजन, नई योजनाएँ, नई नीतियों की घोषणा नहीं कर सकती। महँगाई भत्ते या इंक्रीमेंट आदि की घोषणा नहीं कर सकती। ऐसा कुछ भी नहीं कर सकती जिससे वह चुनाव के परिणामों को प्रभावित करे। और ये क्यों? लेवल प्लेइंग फ़ील्ड के प्रावधान के तहत, जिसका मैं पहले ज़िक्र कराया हूँ। लेकिन ऐसा देखा गया है कि राजनीतिक दल निर्वाचन आयोग की इस आचार संहिता को दरकिनार कर देते हैं चुनाव के दौरान, ताक में रख देते हैं। एक दूसरे पर कीचड़ उछालते हुए एक दूसरे के चरित्र का हनन करते हैं। आचार संहिता में यह बात बड़ी स्पष्ट है कि हम ऐसा कोई भी बयान अपने भाषण आदि में न दें, अपने लेख आदि में न दें जो दूसरे के चरित्र पर एक तरीके से गलत आरोप हो। लेकिन आपने देखा होगा कि चुनाव के दौरान एक दूसरे की छीछा लेदर करना, एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप, गलत भाषा का उपयोग, गलत व्यवहार का उपयोग, ये एक सामान्य परंपरा हो चली है। झूठी अफवाहें फैलाना, मारपीट कर प्रत्याशियों को धमकाना, ये सब बड़े खुले रूप से अब चलने लगा है। और इस प्रकार हम देखते हैं कि आचार संहिता का खुला उल्लंघन होने लगा है, जो स्वयं में एक चिंता का विषय है, स्वयं में एक बहुत बड़ा दोष है। आखिर आचार संहिता होती क्यों है? ये सुनिश्चित करने के लिए कि चुनाव शांतिपूर्ण हो और निष्पक्ष हो। तो ऐसा कोई भी कार्य न किया जाए जिससे चुनाव बाधित हो, लेकिन दुर्भाग्य से ऐसा नहीं होता। और भड़काऊ भाषण, भड़काऊ बयान, अफवाहों का बाजार बड़ा गर्म रहता है। और इसके पीछे वे राजनीतिक दल जिम्मेदार हैं जो अपना हित साधने के लिए ये सब कार्य करते हैं और ऐसा दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। अगला जो बिंदु है वह है बोगस मतदान और मतदान केंद्रों पर कब्जा। बोगस मतदान क्या है? बोगस मतदान मतलब ऐसे, ऐसा मतदान किसी मतदान केंद्र पर जहां पर मतदाता सूची में या तो मतदान किए हुए व्यक्तियों के नाम ही नहीं थे और या दूसरे क्षेत्र के मतदानों, मतदाताओं द्वारा मतदान किया जाना। ऐसा होता क्यों है? ऐसी गड़बड़ी क्यों होती है? इसलिए क्योंकि जो मतदाता सूची है कई बार उसको हम अप टू डेट नहीं करते। मतदाता सूची को नियमानुसार समय समय पर अप टू डेट करना चाहिए ताकि कोई व्यक्ति उस सूची से छूट न जाए और कोई व्यक्ति जो उस क्षेत्र में ना हो, चाहे वह स्वर्गस्थ हो गया हो या स्थान बदल दिया हो, तो उसका नाम उसमें ना हो।
लेकिन यदि ऐसा नहीं होता है तो पुरानी लिस्ट के आधार पर मतदान होगा तो उसमें निश्चित रूप से बोगस मतदान होगा। निश्चित रूप से ऐसा मतदान होगा जिसमें या तो मतदाता उस क्षेत्र में नहीं था और दूसरों ने उसके लिए मतदान किया। ये मतदान कहलाता है बोगस मतदान। कुछ निर्वाचन क्षेत्रों में मतदान केंद्रों पर आ, समाज के पिछड़े वर्गों के मतों को कब्जा करने वाले लोग जो हैं वो बोगस मतदान कर मत पेटी में डाल देते हैं। ये बोगस मतदान की बढ़ती जो टेंडेंसी है, मतदान केंद्रों पर कब्जा करने की जो बढ़ती टेंडेंसी है, कब्जा करना अर्थात मशीनों को अपने कंट्रोल में ले लेना ईवीएम्स को, और इसमें बटन दबाते हुए अपने अपने प्रत्याशी के मतों की संख्या को बढ़ा देना, ये गलत हो रहा। ग्यारहवीं खामी, चुनाव याचिकाओं के निर्णय में विलंब। जो चुनाव याचिकाएँ पराजित प्रत्याशी या मतदाता किसी कारण से उच्च न्यायालय में डालता है, जिसमें वह विजयी उम्मीदवार की विजयी पर प्रश्न चिन्ह उठाते हुए सवाल उठाता है, तो न्याय मिलते मिलते या न्यायालय द्वारा निर्णय देते देते कई वर्ष गुजर जाते हैं और इन कई वर्षों के काल में तथाकथित गलत रूप से विजयी उम्मीदवार बहुत हेरा फेरी कर सकता है, बहुत कुछ कमा सकता है, बहुत कुछ गड़बड़ी कर सकता है। यह भी हमारी चुनाव प्रक्रिया की एक बहुत बड़ी बुराई है। ये जो बहुत विलंब है, ये निर्वाचन व्यवस्था का बहुत बड़ा दोष है। इसलिए हम देखते हैं कुल मिलाकर कि भारत की जो निर्वाचन व्यवस्था है उसमें कई दोष हैं और कई प्रकार के दोष हैं। कई दोष तो बड़े सीरियस हैं। मतदाताओं में राजनीतिक चेतना का विकास हो और यदि चेतना का विकास होता है तो लोकतंत्र में उनकी सहभागिता बढ़ेगी, मतदान ज़्यादा होगा, तभी जाकर हम देखेंगे कि इनमें से कई बुराइयाँ स्वयमेव समाप्त हो जाएँगे। इसलिए आवश्यक है कि हम चेतना जगाएँ, जागरूकता लाएँ, सजगता लाएँ, जन सहभागिता को लोकतांत्रिक प्रक्रिया में बढ़ाएँ, अर्थात ज़्यादा से ज़्यादा लोग मत दें और अपने विवेक के अनुसार मत दें, तभी इन समस्याओं का समाधान संभव है।
समस्याएँ हमने समझ ली। इन समस्याओं के बावजूद ये व्यवस्था है जो भारत में वर्तमान में है। अब हम आते हैं इन समस्याओं के मद्देनज़र रखते हुए, मद्देनज़र समय समय पर कुछ सुधार के प्रयास भी हुए। मैंने शुरू में ही बताया था कि लोकतांत्रिक प्रक्रिया एक इवोल्यूशनरी प्रक्रिया है, जो समय के साथ साथ उसमें सुधार होते जाता है, और ऐसा हुआ भी है। बहुत से क्षेत्रों में, चुनावी संबंधी क्षेत्रों में सुधार हुआ है, लेकिन ये कमियाँ भी हैं। क्योंकि ये कमियाँ बनी हुई हैं और बड़ी सीरियस खामियाँ हैं, इनको लेकर जब तब विचार मंथन हुआ है, सरकारी स्तर पर, गैर सरकारी स्तर पर, मतदाताओं के स्तर पर, बुद्धिजीवियों के स्तर पर आदि आदि। और कई बार समितियाँ भी बनी, सरकार ने समितियाँ बनाई, सुधारों खामियों के को ध्यान में रखते हुए क्या सुधार किए जाए, उनके प्रस्तावों को आमंत्रित करने के लिए समितियाँ बनाई। भारतीय निर्वाचन क्षेत्र के जो निर्वाचन व्यवस्था के जो दोष हैं, उनको दूर करने के लिए समय-समय पर अध्ययन हुआ, समय-समय पर सिफारिशें हुई, चाहे वो संसद के अंदर हों, संसद के बाहर हों। इन सिफारिशों में जो समितियों का मैंने जिक्र किया है, समितियों की बात की है, तो सबसे प्रमुख जो सुझाव आए थे वे जयप्रकाश नारायण द्वारा महाराष्ट्र के भूतपूर्व न्यायाधीश श्री तारकुंडे की अध्यक्षता में नियुक्त समिति ने किया था। ये सबसे तो तारकुंडे समिति सबसे प्रसिद्ध समिति चुनावी सुधारों के मद्देनज़र, चुनावी सुधारों से जुड़ी हुई समितियों में सबसे महत्वपूर्ण यही थी। ये न्यायाधीश थे, भूतपूर्व न्यायाधीश महाराष्ट्र के श्री वी तारकुंडे। इसके क्या प्रस्ताव थे? इस समिति ने मार्च 1975 में, अर्थात आपातकाल लागू होने के मात्र दो तीन वर्ष, दो तीन माह पूर्व चुनाव व्यवस्था संबंधी कुछ प्रस्ताव रखे थे, सुझाव दिए थे। एक नज़र उन सुझावों पर। इनके द्वारा, श्री तारकुंडे के द्वारा जो सुझाव दिए गए उसमें पहला सुझाव था धन शक्ति का प्रयोग घटाया जाए। दूसरे शब्दों में धन की शक्ति को घटाया जाए। चुनावी मामलों में धन बल का बढ़ता दुरुपयोग किसी तरीके से कम किया जाए। और धन बल के क्या दुष्प्रभाव हैं, धन बल कैसे लोकतंत्र के लिए खतरा है, ये पहले बात हो चुकी है, पहले आपको बताया जा चुका है। दूसरा, जो मतदाता की उम्र है उसे घटाकर 21 वर्ष से 18 वर्ष किया जाए। ये तारकुंडे समिति का प्रस्ताव था 1975 का कि मतदाता का वर्ष इक्कीस वर्ष जो वर्तमान में है उसे घटाकर अब 18 कर दिया जाए न्यूनतम। और इसके पीछे बहुत से तर्क दिए गए थे और इन बातों को तार्किक मानते हुए ही बाद में तुरंत इस प्रस्ताव को स्वीकार करते हुए उम्र घटाकर 18 कर दी गई। तीसरा सुझाव इस समिति का था कि राजनीतिक दलों को आकाशवाणी और दूरदर्शन में प्रसारण की सुविधा दी जाए, और जो बाद में दी जाने लगी। ये तारकुंडे समिति के सुझाव का ही परिणाम था कि ऐसा प्लेटफॉर्म, ऐसा मंच दलों को दिया जाने लगा जिसमें वे दलीय आधार पर पूरे देश की जनता के सामने एक साथ अपनी बात रख सकते थे। और इसके लिए सुनिश्चित किया कि सभी दलों को समान अवसर इन माध्यमों से मिले। चौथा चौथा सुझाव, निर्दलीय उम्मीदवारों की संख्या पर नियंत्रण करने का काम किया जाए। नियंत्रण करने के लिए कुछ तरीके अख्तियार किए जाएँ। दुर्भाग्य से अभी भी ये वाला जो प्रस्ताव है, इस पर कोई सार्थक काम नहीं हुआ है और निर्दलियों पर अभी भी फिलहाल किसी भी तरह की बंदिश नहीं है निर्दलियों की संख्या को लेकर। अगला इनका सुझाव था, महत्वपूर्ण सुझाव में अंतिम सुझाव जिसकी हम बात करें तारकुंडे समिति की, वह था राजनीतिक दलों द्वारा उम्मीदवार पर किया जाने वाला व्यय उम्मीदवारों के कुल खर्च में जोड़ा जाए। उम्मीदवारों के लिए खर्च की सीमा निर्धारित कर दी जाती है चुनाव आयोग द्वारा। समिति का सुझाव था कि दल जो खर्चा कर रहे हैं, एक तो उम्मीदवार खर्च कर रहा है और एक दल भी उम्मीदवार पर खर्चा कर रहा है, उम्मीदवार के लिए खर्चा कर रहा है, उस खर्च को भी उम्मीदवार के खर्च में जोड़ दिया जाए। तो प्रति उम्मीदवार जो खर्च है वो स्पष्ट हो जाएगा और स्पष्ट होगा। लेकिन ये सुझाव भी अभी पूर्ण रूपेण लागू नहीं हुआ है।
इन सुझावों के बाद स्थिति कुछ खास बदली नहीं और ये समस्याएँ अगले चुनाव में और बढ़ती ही देखी गई। तो 1985 में चुनाव आयोग ने स्वयं ने कुछ सुझाव रखे। संसद के पटल पर या संसद के लिए उसने कुछ सुझाव भेजे सरकार को, जिसमें पहला सुझाव था कि जमानत की राशि को बढ़ा दिया जाए। जमानत, उम्मीदवार जब अपनी उम्मीदवारी रखता है और नामांकन पत्र भरता है तो उसके साथ वो एक राशि जमा करता है। वह राशि उसे तब वापस मिलती है जब उसे न्यूनतम एक बटा छः मत मिले मतदाताओं का, अन्यथा वह रकम जब्त हो जाती है, जिसे कहते हैं जमानत जब्त होना। तो ऐसे बहुत सारे उम्मीदवार खड़े हो रहे थे चुनाव में जिनके जिनके पास ये मादा नहीं था कि वो चुनाव जीत सकें। मादे की बात दूर, सभी लोग जानते थे कि ये चुनाव में खड़े होने लायक उम्मीदवार हैं ही नहीं, इनकी कोई जड़ ही नहीं है, लेकिन खड़े थे। क्यों? किसी दूसरे स्वार्थ के लिए, या तो धन अर्जित करने के लिए, या किसी का मत काटने के लिए, आदि आदि। तो इसको रोकने के लिए चुनाव आयोग का यह सुझाव महत्वपूर्ण था कि जमानत की राशि को 10 गुना कर दिया जाए तो इतना पैसा संभवतः देने में बहुत सारे उम्मीदवार हिचकेंगे और इसलिए अपनी उम्मीदवारी ही नहीं रखेंगे। दूसरा सुझाव उनके द्वारा था कि एक से अधिक चुनाव में, चुनाव क्षेत्रों में जो लड़ने की स्वतंत्रता है उस पर पाबंदी लगाई जाए। एक से ज़्यादा चुनाव क्षेत्र में लड़ने की जो स्वतंत्रता उम्मीदवारों को है, जिसे विशेषता के रूप में भी देखा जाता है, हमारी चुनावी प्रक्रिया की विशेषता के रूप में, उस पर पाबंदी लगाई जाए। तीसरा, चुनावी खर्च में कमी लाने हेतु इलेक्ट्रॉनिक मतदान मशीन का उपयोग किया जाए, जो बाद में शुरू हुआ। यह प्रस्ताव 1985 का है, ईवीएम का, और ईवीएम के उपयोग के पीछे जो तर्क दिया गया था वो मुख्य रूप से था खर्चों में कमी होगी, क्योंकि ईवीएम मशीन जो है बड़ी कॉम्पैक्ट है, बनाने में कम खर्चीली, और उसके साथ ही इसके ट्रांसपोर्टेशन में जो कीमत है वो बहुत कम लगती है, लागत बहुत कम है। लागत के अलावा उपयोग के दौरान भी ये बहुत कम खर्चीली होती है और इस प्रकार सरकार का काफ़ी खर्च बच सकता है। इस उम्मीद में ये प्रस्ताव दिया गया कि ईवीएम का प्रयोग बढ़ाया जाए। और चौथा सुझाव चुनाव आयोग ने जो 1985 में दिया वह था धार्मिक चिन्हों के प्रयोग पर प्रतिबंध।
धार्मिक चिन्हों के प्रयोग पर प्रतिबंध, चुनाव में धार्मिक चिन्ह किसी भी तरह से प्रतिबंधित रहें, क्योंकि संभवतः देखा गया कि धर्म के नाम पर वोट मांगे जा रहे हैं और धर्म के नाम, धर्म की बात करते हुए धर्म की भावनाओं को और भड़काने के लिए चुनाव चिन्ह हम जो मत, जो उम्मीदवार हैं वे धर्म चिन्हों का भी उपयोग करने लगे हैं।